मोदी सरकार की घटिया राजनीति से कोर्ट भी परेशान। Suprim Court ने केंद्र की मोदी सरकार को लगाई फटकार। राज्य सरकार के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं करती मोदी सरकार? देश के सामने हो गई मोदी सरकार की फजीहत। आपसे खुद का राज्य तो संभाला नहीं जाता, दूसरों पर तो खूब बोलते हैं। अपनी ही सरकार में काम हो नहीं पा रहा। अगर विपक्ष की सरकार होती तो आप क्या चुप बैठते? दोस्तों, ये शब्द हमारे नहीं बल्कि Suprim Court के हैं, जो कि मोदी सरकार को बोले गए हैं। मणिपुर की घटना पर Suprim Court के चीफ जस्टिस पहले ही सख्त लहजे में कह चुके हैं कि आप मामले में एक्शन लीजिए, अगर नहीं ले पा रहे हैं तो हम लेंगे। लेकिन इसके बाद भी मोदी सरकार को कोई फर्क नहीं पड़ा और अब एक बार फिर Suprim Court ने मोदी सरकार को सख्त फटकार लगाई है। लेकिन ये फटकार Suprim Court ने मोदी सरकार को क्यों लगाई है, अब जरा वो आपको बताते हैं। दरअसल उत्तर पूर्व के राज्य नागालैंड में एक मामले की सुनवाई के दौरान Suprim Court ने केंद्र सरकार को कहा, आप अपनी पार्टी के राज्य सरकारों के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं करते? मणिपुर मामले को लेकर जहां एक तरफ केंद्र सरकार के खिलाफ पूरे देश का विपक्ष एकजुटता से सवाल खड़े कर रहा है, तो वहीं दूसरी ओर से Suprim Court में भी केंद्र सरकार को फटकार लग रही है। नागालैंड में महिलाओं के आरक्षण मामले में सुनवाई करते हुए Suprim Court ने केंद्र की मोदी सरकार को तीखे लहजे में सवाल पूछा है। जज साहब ने मोदी सरकार को फटकार लगाते हुए कहा है कि आप अपनी bjp शासित राज्य सरकारों के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं करते हैं। साथ ही जज साहब ने आगे कहा कि आप अन्य राज्य में विपक्षी पार्टी के सरकारों के खिलाफ तो कड़ा रुख अपनाते हैं, जो आपके प्रति उत्तरदायी भी नहीं है, लेकिन जिस राज्य में भाजपा की सरकार है आप वहां कुछ भी नहीं करते। इससे पहले भी मणिपुर में दो महिलाओं को निर्वस्त्र कर सड़क पर घुमाने वाले वीडियो को लेकर Suprim Court के मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ ने मोदी सरकार को फटकारा था। उन्होंने कहा था कि मणिपुर से आ रही शर्मनाक वीडियो को देखकर डिस्टर्ब हूं। अगर केंद्र और राज्य सरकार हिंसा को रोकने में विफल है तो Suprim Court अपने स्तर पर एक्शन लेगा। दरअसल मणिपुर में जारी हिंसा को रोकने में अभी तक केंद्र की मोदी सरकार पूरी तरह असफल दिखाई दे रही है, जिसके बाद विपक्ष और Suprim Court में केंद्र सरकार को कड़ी आलोचना का सामना करना पड़ रहा है। दोस्तों, आपको बता दें कि मणिपुर मामले में अभी तक पीएम मोदी ने संसद भवन में कोई भी बयान नहीं दिया है, जिसे लेकर तमाम विपक्षी पार्टियां जमकर विरोध कर रही हैं, लेकिन इसका कोई भी फर्क देश के प्रधानमंत्री पर नहीं पड़ता। मोदी सरकार अब इस हद तक गिर गई है कि उसे राजनीति के अलावा और कुछ दिखाई नहीं दे रहा। दोस्तों, पीएम मोदी की ऐसी घटिया राजनीति और Suprim Court की फटकार पर आप क्या सोचते हैं? कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और आपके अपने चैनल kabeer news को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। नमस्कार।